पिछले पिछले क्लास में इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन हो चुका है। आज हम लोग इस चैप्टर के अब मेन मेन टॉपिक में इन कर रहे हैं। आपको पिछला क्लास जो छोड़ा गया था उसमें बताया गया था कि विलय की मात्रा की कुछ इकाई होती है और ये इकाई दो प्रकार की होती है, एक भौतिक मात्रक और दूसरा रासायनिक मात्रक। भौतिक मात्रक में कुल तीन मात्रक था और रासायनिक मात्रक में कुल पाँच मात्रक था। आज हम लोग एक एक करके सभी मात्रक को चेक करेंगे। सबसे पहला एक न... <clears throat> सबसे पहला एक नंबर लिखा गया था प्रतिशत डब्ल्यू बाई we. तो हमारे लिए समझना यह बहुत जरूरी है कि डब्ल्यू बाई we है क्या। तो आप ए नंबर हेडिंग डालिए, लिखिए प्रतिशत भार बटा आयतन। इसको हम लोग बोलते हैं परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। और उन्होंने इसी को हम लोग शॉर्टकट में किस चीज से इंडिकेट करते हैं? परसेंटेज डब्ल्यू बाय वी। और समझ में आया कि डब्ल्यू और वी क्या है? वी, डब्ल्यू जो है वह वेट है यानी भार, और वी जो है वह वॉल्यूम है यानी आयतन। अब किस चीज का भार है, किस चीज का आयतन है, जब परिभाषा पढ़ेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। तो आप हेडिंग डाल लीजिए और नीचे एरो दे के लिखिए। कुछ लोग अब सेंड कर रहे हैं क्लास, थोड़ा नो ध्यान देना। शनिवार को जो जो लोग नहीं आए थे, हम बार बार तुमको कह रहे हैं कि यहाँ पढ़ना है तो रेगुलर आओ, नहीं पढ़ना है मत आओ, क्योंकि तुम रेगुलर नहीं आओगे तो तुमको समझ में नहीं आएगा और बाद में तुम हमारी बदनामी जो करोगे उससे बेहतर है कि तुम मत आओ। केमिस्ट्री एक ऐसा पेपर, केमिस्ट्री नहीं, मैथ फिजिक्स और केमिस्ट्री तीनों, इवन बायोलॉजी भी, बायोलॉजी में तो थोड़ा कम लेकिन फिर भी उसमें भी यदि आप रेगुलर नहीं रहेंगे आपका सीक्वेंस टूटेगा, आपको कभी साइंस समझ में नहीं आएगा। साइंस के स्टूडेंट के लिए सबसे मेन चीज होता है रेगुलरिटी। आप यदि रेगुलर नहीं हैं तो आप एक स्टूडेंट बन ही नहीं सकते हैं साइंस के।
इसीलिए इस बात का ध्यान रखिए। रेगुलर आ सकते हैं तो आइए, अन्यथा आपके साथ किसी तरह का प्रॉब्लम है तो आप मेरे साथ शेयर कीजिए, हम भी तो समझें कि आपकी क्या परेशानी है। और फिर भी यदि नहीं आ सकते रेगुलर तो आना बंद कीजिए, लेकिन आना है तो रेगुलर आइए, तब समझ में आएगा साइंस और मज़ा भी आएगा पढ़ने में। अभी तक यदि तुम कुछ नहीं पढ़े हो, हमको कुछ कोई मतलब नहीं है, लेकिन अब तुम रेगुलर हो, समझ में आएगा। नीचे एरो दीजिए और लिखिए, लिखेंगे एक सौ एम एल विलयन, एक सौ एम एल विलयन में उपस्थित एक सौ एम एल विलयन में उपस्थित विलय के विलय के ग्राम भार को, विलय के ग्राम भार को प्रतिशत डब्ल्यू बाई we कहते हैं। प्रतिशत डब्ल्यू बाई we कहते हैं। अब ये जो परिभाषा लिखी हुई है ना, इसको थोड़ा प्रैक्टिकली फील कीजिए आप। मान लीजिए कि आप शरबत बनाते हैं और शरबत का कुल आयतन 500 एम एल है। एम एल का मतलब मिलीलीटर। तो 500 मिलीलीटर यदि ये शरबत है तो आप इसमें चीनी की कुछ मात्रा दिए होंगे ना। मान लीजिए आप कि इसमें चीनी 50 ग्राम है। कितना ग्राम? तो 500 एम एल विलयन में ना 50 ग्राम है, इसके 100 एम एल में कितना ग्राम चीनी होगा? 500। कितना होगा बताइए? 10 ग्राम होगा। अरे 500 एम एल में 50 ग्राम है तो 100 एम एल में इसका कितना ग्राम होगा? 10 ग्राम, दस पच्चीस पचास, एक सौ पच्चीस पाँच सौ, तो इसमें 10 ग्राम चीनी होगा। इसी 10 ग्राम को हम लोग कहेंगे यहाँ पर 10% वेट बाय भी चीनी। समझे इस 10% वेट बाय भी का क्या मतलब है? प्रतिशत का मतलब ही होता है 100 में कितना। 500 दे दिए उससे कोई लेना देना नहीं, आपको आपको निकालना कितना पर पड़ेगा? 100 पर। तो यहाँ पर यदि कहीं पर, यहाँ छोड़िए, कहीं पर यदि इस तरह की बातें लिखी गई हो, कहीं पर भी लिखा गया हो x प्रतिशत W by we, और यहाँ मान लीजिए अभी चीनी हम लिख देते हैं, तो पहले आप इसका मतलब समझ लीजिए। It means इसका मतलब यह है, सिर्फ इतना बात का मतलब है कि 100 ग्राम, सॉरी 100 एम एल विलयन में कितना ग्राम चीनी है? एक्स ग्राम, एक्स ग्राम चीनी है या चीनी उपस्थित है। अब इस एक्स का मान 10 हो सकता है, 20 हो सकता है, 30, 35 कुछ हो ना हो सकता है। जैसे मान लीजिए 7% वेट बाय भी चीनी, 7% वेट बाय भी चीनी का मतलब यह हुआ कि 100 एम एल विलयन में 7 ग्राम चीनी है। 10% वेट बाय भी का मतलब हुआ 100 सीसी विलयन, 100 एम एल विलयन में 10 ग्राम चीनी उपस्थित है। मतलब 100 एम एल में जितना ग्राम होगा उसी को हम उतना परसेंट कहेंगे, क्योंकि परसेंट 100 पर ना डिफाइन होता है। लिखिए इस, इसको एग्जाम्पल के रूप में। हाँ, वैसे सभी लोग जो यहाँ पर इलेवेंथ पढ़े थे और केमिकल इक्विलिब्रियम आधा पर रुका हुआ था, उनके लिए जरूरी सूचना है। आज शाम में 4 से 5 आप लोगों का क्लास है और दूसरा कोई टाइम नहीं है। आ सकते हैं तो ठीक है, नहीं आ सकते हैं तो ऑनलाइन वीडियो लेक्चर पढ़ जाइए। हाँ जी, हो गया, यहाँ तक लिख लिए। अब केमिस्ट्री के थोड़ा लैंग्वेज को समझिए आप। ये चर्चा खूब करेगा, किताब भी हम असाइनमेंट देंगे उसमें भी बहुत ज़्यादा चर्चा, चूंकि केमिस्ट्री का लैंग्वेज है तो वो तो आएगा ही। कहीं पर जैसे लिखा हुआ है, मान लो 5000 सीसी, एक बात सुन लो इधर, एमएल कहें या सीसी कहें, ये दोनों एक ही बात है, कोई अलग-अलग बात नहीं है। आयतन का मात्रक है दोनों, मिलीलीटर भी और सीसी भी। एमएल का मतलब मिलीलीटर, सीसी का मतलब क्यूबिक सेंटीमीटर, जिसको सेंटीमीटर क्यूब तुम कहते हो, यही है सीसी, या इसी को हम एमएल भी कहते हैं। एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल होता है तो एक लीटर बराबर एक हज़ार सीसी होगा। तो हम कभी सीसी लिखें तो समझ मत लेना वो शीशा वाला सीसी। <clears throat> देखो लैंग्वेज समझिए, ये क्वेश्चन के रूप में लैंग्वेज है आपको। यहाँ लिख दिया 500 सीसी, यहाँ लिख दिया 10% वेट बाय भी, और यहाँ पर मान लीजिए लिख दिया NaCl। आपसे पूछेगा कि बताइए वेट ऑफ NaCl क्या होगा।
तो बात को समझने का प्रयास कीजिए आप। ये दिया क्या? ये जो पहला पार्ट है ना, ये ये चीज, ये है आपको वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, यानी ये जो आपको दिया ये है विलयन का कुल आयतन। ये क्या है? ये, ये विलय है आपका, और ये क्या है? यूनिट, यूनिट है ना रे। अब यदि ये क्वेश्चन दिया तो हम इस क्वेश्चन को बनाएँगे कैसे? तो बनाना आसान है, कोई भारी नहीं है। एक देख लीजिए आप, क्योंकि अगला सब पर काम आपको खुद ही करना है। देखिए, किसी क्वेश्चन को बनाने के लिए एक संबंध की आवश्यकता होती है। यदि वो संबंध आप जानते हैं तो ठीक है, नहीं जानते हैं तो आप काम नहीं कर पाएँगे। जैसे इस क्वेश्चन में भी इस बात को समझिए। आप पहले आइए इस पर, ten percent weight by V का क्या मतलब होता है? अभी x percent weight by V का मतलब सौ एम एल विलयन में एक्स ग्राम चीनी है, तो ये टेन परसेंट वेट बाई we का क्या मतलब है? सौ एम एल विलयन में कितना ग्राम, कौन चीज? NaCl। वहां पर चीनी था, यहाँ NaCl है। भाषा को थोड़ा शॉर्टकट कर दिए हैं हम। तो बताइए एक एम एल में कितना होगा? दस बटा एक सौ ग्राम NaCl, हाँ या ना? तो पांच हजार सीसी में कितना होगा? पांच हजार सीसी कहें या पांच हजार एम एल कहें, बात बराबर है ना? कितना होगा बताइए? दस बटा एक सौ गुना पांच हजार, दो जीरो कट जाएगा, बराबर कितना आएगा बताइए? पूरे पांच हजार एम एल विलयन में कितना ग्राम चीनी है, ये एग्जैक्ट निकला कि नहीं? इस तरह से हमको आंसर पता चल गया। क्या इस तरह का काम आप कर लेंगे? आ जाइए, आइए, इधर आ जाइए, इधर आइए, इधर से उधर जाके कहीं बैठ जाइए, बैठने दीजिए उसको। एक आदमी वहां बैठ जाओ, वहां बैठो। अरे चार को हो जब बैठने दो उसको।
अच्छा ये बताइए कि क्या ये डाटा चेंज नहीं हो सकता है? यहाँ 50 सीसी लिख सकता है, यहाँ पर हो सकता है 5% वेट बाई we लिख दे, यहाँ एन ए सी एल भी तो रह सकता है या सी ए सी एल टू कुछ न रह सकता है, लेकिन भाषा यही है, इसका मतलब यही होता है जो यहाँ लिखा हुआ है। हर बार बात वही होगी, बस चीज़ें बदल सकती है, विलयन अलग-अलग चीज़ का हो सकता है, विलय अलग हो सकता है। यही था पहला बात, परसेंटेज वेट बाय we. अब इसका दूसरा यूनिट होगा परसेंटेज we by we, प्रति, उसको बोलते हैं हम लोग प्रतिशत आयतन बटे आयतन। तो इसको उतारने के बाद अगला हेडिंग डालेंगे आप लोग, प्रतिशत आयतन बटे आयतन। अच्छा एक बात बताइए, पानी में आप नमक डालिएगा तो नमक को तौल के डालिएगा या उसको गिलसी में माप के डालिएगा?
नमक एक ठोस पदार्थ है और ठोस पदार्थ को जनरली तौला जाता है, लेकिन यदि पानी में एल्कोहल डालिएगा जो कि द्रव होता है, तो क्या उसको तराजू पर तौलेंगे हम लोग? उसको माप के डालेंगे कि कितना मिलीलीटर डाल रहे हैं या कितना लीटर डाल रहे हैं। तो हमारा ये कहना है कि क्या विलय का हमेशा भार का ही चर्चा आएगा या विलय के आयतन का भी चर्चा आ सकता है? आयतन का भी चर्चा आ सकता नहीं है, आता है। और सुनिए, प्रतिशत आयतन बटे आयतन की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर विलय के भार का चर्चा नहीं होगा। अभी आप, अभी आप लिखे हैं, जो पिछला परिभाषा लिखे हैं उसमें लिखे हैं कि 100 एम एल विलयन में उपस्थित विलय के ग्राम भार को, यहाँ पर भार को नहीं कहेंगे, यहाँ पर विलय के आयतन को प्रतिशत आयतन बटे आयतन कहते हैं। नीचे एरो दीजिए और लिखिए, लिखिए 100 एम एल विलयन में उपस्थित 100 एम एल विलयन में उपस्थित विलय के 100 एम एल विलयन में उपस्थित विलय के आयतन, विलय के आयतन, आयतन के ब्रैकेट में लिख दीजिए, वॉल्यूम मत लिखिए, वॉल्यूम तो आप जान ही रहे हैं। आयतन में लिखिए ब्रैकेट में एम एल और सीसी, मतलब ये आयतन रहना किसमें चाहिए, एम एल में या सीसी में? एम एल और सीसी दोनों एक के बात है, अलग अलग बात नहीं है। को प्रतिशत बटे आय, प्रतिशत आयतन बटे आयतन, मतलब प्रतिशत we by we कहते हैं। एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं, 100 एम एल विलयन में उपस्थित विलय के आयतन ब्रैकेट में एम एल और सीसी को प्रतिशत we by we कहते हैं, को प्रतिशत we by we कहते हैं। लिख लिए यहां तक। देखो आगे, यदि हम सुनो, यदि हम यहां पर लिखें x प्रतिशत V by V C H three O H, बताओ इसका क्या मतलब?
C H three C O H X
इसका मतलब है it means Hundred M L of solution contain X M L of C H three O H. Hindi में एक सौ एम एल विलयन X M L C H three O H रखता है। यही नहीं इसका मतलब हुआ। लिखिए, ये एग्जाम्पल लिखिए और इसका मतलब लिखिए। एक सौ एम एल विलयन X M L C H three O H रखता है। एक सौ एम एल विलयन X M L C H three O H रखता है। अरे C H three O H methanol उसका नाम है, उसका नाम मिथेनॉल है, मिथाइल अल्कोहल है, तो वो सब ऑर्गेनिक की बात हो गई, उसकी बात हम लोग ऑर्गेनिक में करेंगे। हम सिर्फ इसका मतलब बता रहे थे आपको कि अब देखो ये बात जो तुमको मिला ना, यह एक संबंध है, और इस संबंध को तुम जानोगे तो अगला क्वेश्चन बनेगा, नहीं जानोगे तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। जैसे हम क्वेश्चन में थोड़ा सा फेर बदल कर रहे हैं और आपको समझ में आ रहा होगा कि हम क्या फेर बदल करेंगे ऊपर वाले क्वेश्चन। बताइए तो क्या करेंगे? इस डब्लू को खाली कर देंगे भी, और यहाँ पर कोई ऐसा विलय लेंगे जो द्रव हो, क्योंकि NaCl तो ठोस होता है, तो NaCl ना लेकर हम यहाँ ले लेते हैं C H three O H. एक और परिवर्तन होगा ना नो, यहाँ पर अब आपसे वेट नहीं पूछा जाएगा, अब आपसे पूछा जाएगा वॉल्यूम किसका, C H three O H का। अब जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को समझिए आप थोड़ा बहुत, उसको आप प्रैक्टिकली समझिए आप कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। देखो इधर एक बड़ा सा बर्तन है, इस आयतन, इस बर्तन में एक एक विलयन है जिसका टोटल आयतन कितना है, पाँच हजार सीसी। पाँच हजार सीसी का मतलब पाँच हजार एम एल, पाँच हजार एम एल का मतलब पाँच लीटर, यही ना मतलब हुआ। इसमें बर्तन के ऊपर पर एक लेवल चिपका हुआ है और उस लेवल पर लिखा हुआ है ten percent V by V C H three O H. जैसे ये लिखा हुआ है तो आपके दिमाग में तुरंत स्ट्राइक करना चाहिए कि ten percent weight by V है, इसका मतलब ये हुआ कि इस विलयन का यदि हम 100 एम एल लेंगे तो उसमें 10 M L C H three O H रहेगा। तो 100 एम एल में 10 एम एल है, इसीलिए एक एम एल में, इसीलिए पाँच हज़ार, पाँच हज़ार एम एल में C H three O H नहीं निकल जाएगा। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में यही ना पूछा जा रहा है कि इस 5000 सीसी में एल्कोहल कितना है, C H three O H कितना है। यदि हम आपको ये लिख कर दे रहे हैं तो क्या इसको आप नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं? कैलकुलेट तो ऑलरेडी किया हुआ है बोर्ड पर, हल्का फुल्का उसमें परिवर्तन की ज़रूरत है। अब आप देखिए कि आप जैसे ही देख रहे हैं क्वेश्चन में कि ten percent V by V है तो आप तुरंत कहिएगा कि एक सौ एम एल विलियन में टेन ग्राम नहीं, बल्कि अब हम लोग इसको कहेंगे एम एल। हाँ या ना? हम यहाँ पर कह सकते हैं टेन एम एल कौन चीज? अब देखो ये संबंध तुम जानोगे तब ना आगे कर पाओगे काम। तो एक एम एल विलियन में दस बटा एक सौ M L C S three O H, इसीलिए पाँच हजार एम एल में ये क्या हो जाएगा बताइए, दस बटा एक सौ गुना पाँच हजार। अब यहाँ पर हम लोग कहेंगे M L C S three O H. Answer भारी लग गया, उतारिए क्वेश्चन सहित आंसर उतारिए। इसको नहीं उतारेंगे क्योंकि ये तो आप उतारे हुए हैं ऑलरेडी, इसको नहीं उतारेंगे हम, इसको मिटा नहीं रहे हैं क्योंकि आगे फिर इसकी जरूरत हमें पड़ेगी। तो आप यहां से यहां तक पहुंचिए। ये उतार लिए पूरा, लिखिए सी नंबर। सी नंबर में प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू था ना। देखो प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू का मतलब हुआ प्रतिशत भार बटे भार, इंग्लिश में प्रतिशत परसेंटेज वेट बाय वेट और शॉर्टकट में प्रतिशत डब्ल्यू बाय डब्ल्यू। लिखिए तो हम यहां पर लिख रहे हैं, तीसरा नंबर है ये, प्रतिशत भार बटे भार, इसी को इंग्लिश में प्रतिशत परसेंटेज वेट बाय वेट कहते हैं। और इसी चीज को शॉर्टकट में कैसे लिखा जाता है, प्रतिशत डब्ल्यू बाय डब्ल्यू। आप किसी भी मेडिसिन जो लिक्विड मेडिसिन होता है उसके ऊपर पर देखिएगा ये तीनों चीज आपको मिलेगा, प्रतिशत we by we भी मिलेगा, प्रतिशत डब्ल्यू बाई we भी मिलेगा और प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू भी मिलेगा। ये लिख चुके क्या? देखिए इसमें सिर्फ और सिर्फ भार का चर्चा है, यानी विलयन के भी भार का चर्चा होगा और विलय के भी भार का चर्चा होगा। ठीक है, नीचे एरो दीजिए और डिफाइन कीजिए। लिखेंगे, लिखाना शुरू करें क्या? लिखेंगे 100 ग्राम विलयन में उपस्थित, 100 ग्राम विलयन, हाँ इस बार विलयन भी किसमें होगा, ग्राम में। 100 ग्राम विलयन में उपस्थित विलय के 100 ग्राम विलयन में उपस्थित विलय के ग्राम भार को, विलय के ग्राम भार को प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू कहते हैं, प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू कहते हैं। लिख लिए? थोड़ा इधर देखिए, यहाँ पर we by we लिखा हुआ है ना, इसको हम लोग कर देते हैं प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। मान लीजिए C H three O H ही है, तो यहाँ पर हम अब 100 ग्राम नहीं बोलेंगे, इसका मतलब ये हुआ कि 100 ग्राम विलयन एक्स एम एल नहीं, X gram C H three O H रखता है। लिखिए इसको एग्जाम्पल में ये बात लिखिए, इसको उतारिए। तो बताइए इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है कि नहीं? ऊपर इसी क्वेश्चन में कुछ बातें बदल जाएँगी और बदल के जो भी बात होगा, आ रहे हैं बैठिए, और बदलने के बाद जो भी बातें होंगी उस पर फिर हम देखते हैं क्या होगा उस पर। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या-क्या बदलाव होगा बताइए। ये सीसी को क्या बोलेंगे? ग्राम। तब ये वॉल्यूम नहीं, तब ये हो जाएगा weight of solution. Ten percent V by V नहीं बल्कि ten percent W by W रहेगा। इस डाटा को चेंज कर दो, इस बार पाँच कर दो, कुछ बदल के करते हैं, हर बार एक ही डाटा आ रहा है। चलो सी एच थ्री ओ एच ही रहने देते हैं। यहाँ पर अब आपसे वॉल्यूम नहीं पूछेगा, यहाँ आपसे क्या पूछेगा? वेट। क्या इस क्वेश्चन को आप खुद बना लेंगे? बताइए। पर five percent weight by weight का मतलब हम कहेंगे 100 ग्राम विलयन में 5 ग्राम C H three O H है, यानी 100 ग्राम विलयन कितना ग्राम C H three O H रखता है? पाँच। तो आगे का काम खुद से कर सकते हैं आप, कीजिए।
ये हो जाएगा पाँच बटा सौ, पाँच बटा सौ। इधर एम एल नहीं बल्कि इधर ग्राम हो जाएगा और आंसर आ जाएगा 250 ग्राम। क्या सबको समझ में आया? इस तरह से आप तीन चीज पढ़े, प्रतिशत डब्ल्यू बाई भी, प्रतिशत वी बाई भी और प्रतिशत डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। कहीं पर भी लिखा हुआ हो five percent W by V, इसका क्या मतलब आप समझते हैं? एक सौ कौन चीज ग्राम एम एल कौन चीज? एक सौ एम एल। देखो इधर डब्ल्यू बाई भी है, नीचे वाला विलियन का चीज, चीज होता है, तो आयतन न हुआ ये। एक सौ एम एल विलियन में पाँच ग्राम विलय उपस्थित है, इसका ये मतलब हुआ। यदि five percent V by V रहता तो इसका मतलब हुआ एक सौ एम एल विलियन में पाँच एम एल विलय उपस्थित है, और डब्ल्यू बाई डब्ल्यू रहता इसका मतलब सौ ग्राम विलियन में पाँच ग्राम विलय उपस्थित है, यही ना इसका मतलब हुआ। अब इस पर हम लोग डिटेल में वर्क करेंगे जब न्यूमेरिकल बनाएँगे तब। अब इसका दूसरा पार्ट स्टार्ट होगा, केमिकल यूनिट। और केमिकल यूनिट के अंतर्गत सबसे पहला था नॉर्मलता, आपको याद है लिखाए थे कल। नॉर्मलता का ही एक और नाम है सामान्यता, इसी को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं नॉर्मलिटी, और इसको इंडिकेट किया जाता है कैपिटल एन से। अब आप प्योर केमिस्ट्री में इन कर चुके हैं, क्योंकि आप किस मात्रक में आ चुके हैं? केमिकल यूनिट में। केमिकल यूनिट का तो जरूरत सिर्फ केमिस्ट्री में ही पड़ता है। इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे।